अब देख़ें ओधेटेम्स पंजाब के स्री टिवी हर्याना में विदानसवा चुनाओं के लिए परचार जोरो सोरो पर है परदान मंतरी नेहंदर मोधी भी अलग-लग विदानसवा चुनाओं में परचार कर रहे हैं तो वहीं नेता विपक्स राउल गांदी भी अलग- सीटों पर जो है वो जीत हजिल कर सकती है देखिए बारतिय जंता पार्टी पूरी तरीके से बुखलाई हुई है यहां तक कि अगर मैं आपको बताऊं कि जो इलेक्शन कमिशन के जो ओडर है राज्य सरकार के जो अफसर हैं उनको भी फोलो नहीं कर रहे हैं उनकी धजियां अगर मैं आपको बताऊं सोड़ा नो का एक और इलेक्शन कमिशन द्वारा अप्रूम मुख मंत्री जी ने किया अभी तक भी उन अफसरों की रिलीव नहीं किये हैं क्या कारण है कि जो यह एक्साइज डिपार्टमेंट के और जो सेल्टेक्स जीस्टी के जो अफसर हैं व इतनी बुखलाई हुई है भारतिये जनता पार्टी मेरा सवाल यह है कि जिस तरीके से चुनाव परचार चल रहा है नहीं परदान मंत्री नहिंदर मोदी भी परचार कर रहे हैं क्या लगता है कि कॉंग्रेस अब कितनी सीट जो है वो जीत हासिल कर सकती है कि कॉंग्रेस प परदान मंत्री जी का भासन हर्याना की अंदर लोग हांस रहे थे उनको बड़ी मजबूती से बेजना क्योंकि लोगों में गुस्सा है और वो गुस्से से बटन दबाएंगे लेकिन गुस्सा तो आप लोगों के बीच में भी है कुमारी सैज्जा उधर नाराज चल रही है बुपेंदर सिंह उड़ा अलग चल रही है कॉंग्रेस का खेमा ए आपने पूरे हर्याना के लोगों ने देखा है उनके यहां सीर फुटुबर कुछ हो नहां नहीं लेकिन लड़ाई चैर राविंदर जी तो हो और राम बिलास सर्मा जी जिस तरीके से मंच से कैसे उनके आसु किस तरीके से रोए है भारते जंता पार्टी को नजर नहीं आ रहा है नोजवानों को आज जैसे राहर गांदी जी ने कहा कि हर्याना का जो नोजवान उसको क्यों जरूरत पड़ी बच्चे रो रहे हैं उनसे मिनने के लिए यह हाला आज कांग्रेस जो नंबर वन था उटा जी की सरकार में जब हमने छोड़ी मतलब जब नंबर वन था का नोकरेज्ञा देने में आये में वह सारा का सार्व दस सार में पीछे द दकेल अब दूसरों के घर की तो बात कर रहे हैं लेकिन अपने घर की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि पrices disgrace में उपडभी ने पष्चार करें वहीं अगर बुबिंदर सिंग्ड़ा इसका विदान सभाव में इसका नुपसान होता है सिल्जा जी जान से लगी हुई उवगा सब फटार करें सुझेवाण जी उधेबान जी सभी हमारे नेता राष्टिये नेता हमारे जो स्टेट के नेता सभी जी जां से दिन रात लगे हुए हैं उस व को अधिकार कोंगर्स की बात करने हैं वह नुक्सान नी होगा जो जिस तर्व के से दढ़े बाजी चल रही है कहां दढ़े बाजी तो बात यह जमता पाट्टे की अंदर है जो कि उनके चाहिए आपको पहने बताया चाहिए अन्हीं लिवीजी ने क्या प्याद दिया था कि अगर मेरे को बनाएं जब उन दंकी का मामला सामने आया क्योंकि रहूल गांदी करनाल जाते हैं महां पर वीडियो बनाते हैं और आज फिर जब वह कहिना जब वह चुनाव परचार कर रहे थे भासन दे रहे थे तो नहींने डंकी का मुद्द्ध जो है इस बार उठाया है क्या कहेंगे सवाद वीडिया नहीं है और राहुन जी सुबध 4 बजे वहां गए और उन्होंने जो वीडेश में हमारे जबाई जो यहां से तंग होकर जो गए थे जो नोकरी के लिए गए थे अगर हमारे हज़्याना में होँची तो ये सब बाते हैं तो इसलिए हमारे हां कोई धड़ेवाजी कुछ भ और पार्तिय जनता पार्ट्वे लिए काम किये जब चुनाओं में जाते हैं तो सत्ता दारी पार्टी होती है वा कूछ भी बताने के लिंए और जो आ कर्ची पर्ची की बात करते है ना इनके इस बार हुद्दा जी का नाम लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि यह सरकार जा रही है और कॉंग्रेस आ रही है तो बिल्कुल यहे तेप कॉंग्रेस के परवक्ता सथीस बंसल जिन्होंने खास बाचित की दिली से कमल कुमार कंसल नौध टैम्स पुंजाब के श्रीटी दी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन देवाद